नमस्कार दोस्तों, आज एक ऐसी न्यूज़ आई जिसकी वजह से निफ्टी में एक परसेंट के आसपास का उछाल देखने को मिला और उछाल के पीछे बहुत बड़ा कारण था IT के शेयर्स। जी हाँ, IT company के जितने भी शेयर्स थे उनमें भारी उछाल देखा गया, पाँच परसेंट से ज्यादा तक उछाल देखने को मिला। जहां तक टीसीएस की बात करें तो वहां सात परसेंट तक वो शेयर उछला। दोस्तों, क्या ऐसी न्यूज़ थी जिसकी वजह से बाजार उछला और उसका सही से आकलन करने की कोशिश करते हैं, देखते हैं, समझते हैं कि क्या IT के शेयर्स में हम आगे भी बने रह सकते हैं, क्या IT के शेयर्स में निवेश करना आगे एक समझदारी होगी, या आपने अगर पोजीशंस पहले से ले रखी थी और उसमें प्रॉफिट बुक करना चाह रहे हैं और कंफ्यूज हैं कि क्या ये तेजी सस्टेन करेगी या नहीं करेगी, तो ये वीडियो आपके बहुत काम आने वाला है। और अगर आप नई पोजीशंस बनाने की सोच रहे हैं IT shares में तो भी ये वीडियो आपके काम आने वाली है। दोस्तों, वीडियो को तभी देखिएगा जब आपके पास पूरा टाइम हो। और हाँ, पसंद आए तो लाइक जरूर कर दीजिएगा क्योंकि आपका लाइक हमें मोटिवेट करता है। और कमेंट सेक्शन में कमेंट करना कि नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे आनी चाहिए। दोस्तों, इस वीडियो में हम एनालिसिस करेंगे निफ्टी की और देखेंगे कि निफ्टी की आगे की चाल क्या हो सकती है, कौन से ऐसे लेवल हो सकते हैं जहां हम एंट्री कर सकते हैं, क्या निफ्टी में बने रहना चाहिए या प्रॉफिट बुक करके बाहर आ जाना चाहिए, क्या कोई खतरे की घंटी है या ये जो उछाल है हमें एक ट्रैप में लेके आएगा। दोस्तों, ये पूरा वीडियो आपको बहुत ध्यान से देखना चाहिए, अंत तक देखिएगा। जो लेवल एनालिसिस में डिस्कस करेंगे उसको अपनी स्टडी के साथ मैच कीजिएगा और फिर डिसीजन लीजिएगा, क्योंकि यहाँ जो भी हम लेवल एनालिसिस कर रहे हैं वो हमारी स्टडी और एजुकेशन पर्पज के लिए है। चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस करके रखें ताकि ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपको हमेशा टाइम पे सबसे पहले मिले। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। ये वो टॉप टेन गेनर लूजर्स हैं जो आपको बहुत आसानी से लिंक मिल जाएगा, एनएसई की वेबसाइट पे मिल जाएगा, गूगल करेंगे वहां भी मिल जाएगा, जहां पे बहुत क्लियरली आप देख सकते हैं टीसीएस 7.55% बढ़ के बंद हुआ है, विप्रो सेवन परसेंट तेज बंद हुआ है, टाटा स्टील 4.93, सन फार्मा 3.39। पर यहाँ पे जो मेजर शेयर्स हैं टॉप टेन शेयर्स में से TCS, Wipro, Infosys, Tech Mahindra, ये चार शेयर्स, दस में से चार शेयर्स IT के थे और IT shares में भारी उछाल है। चलिए उस न्यूज पे लेके चलता हूं जिस न्यूज की वजह से ये उछाल आपको देखने को मिला। दोस्तों, मेरे पीछे आप ये न्यूज देख सकते हैं, इकोनॉमिक टाइम्स की न्यूज है कि IT stocks rise up to five percent as US जज temporarily blocks ban on H one B visa. दोस्तों, अमेरिका ने कोविड के चलते बहुत सारे वीजाज पे बैन लगा के रखा था कि फ्रेश वीजाज नहीं दिए जाएंगे। उनको मालूम था कि इकोनॉमी की हालत खराब है, हम एम्प्लॉयमेंट नहीं दे पाएंगे, और जो उनकी कंट्री के लोग हैं उनको एम्प्लॉयमेंट देने के लिए जो बाहर के माइग्रेंट्स रहते हैं, जो बाहर से लोग आते हैं उनकी कंट्री में जाके जॉब करते हैं, उनके वीजाज को बैन कर दिया गया था, उनको फ्रेश वीजाज इशू नहीं हो रहे थे, जिसके चलते एट्टी फाइव थाउजेंड के आसपास वीजाज पेंडिंग चल रहे थे। यहाँ पे देखिए दोस्तों, समझिए, हिंदुस्तान एक ऐसा देश है जो IT की टास्क फोर्स पैदा करता है। हम लोगों को IT पसंद है, दुनिया में, नासा में, अमेरिका में, चाहे जहां मर्जी चले जाएं, साइंटिस्ट हमारे हैं, IT professionals हमारे हैं, तो इसके चलते हम लोगों को कहीं ना कहीं अपने वीजाज चाहिए होते हैं। हम यहाँ से वहां, वहां से यहाँ घूमते रहते हैं। स्पेशली यूएस में तो हमारे बहुत लोग काम करते हैं। और जब ये बैन लगा था तो वो लोगों में एक अच्छा सेंटिमेंट नहीं था, आप समझ के देखिए, सेंटिमेंट नहीं था। वो इन्फोसिस जैसी कंपनियां, विप्रो जैसी कंपनियां जिनके लोग वहां पे प्रोजेक्ट्स पे काम करते हैं, वहां पे उनके हेडक्वार्टर्स हैं, वहां पे उनकी ब्रांचेस हैं, कहीं ना कहीं जाके ये बिजनेस पूरा इंपैक्ट हुआ था। अब इसमें क्या हुआ, एक जज ने बोला कि यार ये जो बैन है ना, ये बिल्कुल भी सही नहीं है। इस लाइन को पढ़ के देखिए क्या है ये लाइन, देखिए IT stocks rallied up to 5% in Monday's trade after a federal judge temporarily blocked US President Donald Trump's ban on issuing work visas, says such a radical change in policy does not serve public interest. मतलब ये जो बैन लगाया गया था ये पब्लिक इंटरेस्ट में बिल्कुल भी नहीं था दोस्तों। यही एक वजह रही जिसकी वजह से आईटी के शेयर्स भाग गए। बहुत जबरदस्त तरीके से इस न्यूज को वेलकम किया बाजार ने और बाजार में आपको आईटी के शेयर्स में भारी उछाल देखने को मिला। दोस्तों फ्राइडे के ट्रेड में जहां निफ्टी ग्यारह हजार तीन सौ सैंतालीस के आसपास क्लोज हुई थी, वहां हमारे ट्रेंड ट्रेडिंग कैलकुलेटर ने बहुत क्लियरली कहा था, हमने भी अपने लाइव सेशन में एनालिसिस किया था कि हाँ बाजार तेज हो सकता है यहां से, क्योंकि बाजार ने ग्यारह हजार दो सौ छत्तीस के बहुत ही जबरदस्त बैरियर को तोड़ा था। यहां से जो लेवल थे वो ग्यारह हजार तीन सौ सैंतालीस, ग्यारह हजार चार सौ उनचास और उसके बाद ग्यारह हजार पांच सौ पचास के आसपास जाने की संभावना दिखती थी। चार्ट पे देखते हैं कि कल की क्लोजिंग 347 के आसपास की थी और आज जो बाजार ने हाई लगाया 576 का। दोस्तों क्या ये हमने पहले प्रेडिक्ट किया था? ध्यान दीजिएगा, अगर हमने पहले प्रेडिक्ट किया था तो क्या हमारे पास लेवल एनालिसिस थे हम ट्रेड लेने के लिए? चलिए पूछते हैं ट्रेंड ट्रेडिंग कैलकुलेटर से। दोस्तों ये तो साफ कहता है कि trend is your only friend, trend trading calculator, right. ठीक है, यहाँ पे चलिए हम पहले बात करते हैं निफ्टी की। जब निफ्टी की हमारी परसों क्लोजिंग ग्यारह हजार तीन सौ सैंतालीस की थी, हम फ्राइडे की बात कर रहे हैं, तो यहाँ से बहुत क्लियर था कि हमारा जो एक ब्रेकआउट लेवल से ऊपर निफ्टी क्लोज हुई है, बहुत क्लियर थे हम लोग। यहाँ से 449 का एक ब्रेकआउट लेवल था, 449 टूटेगा। इस लेवल को हम पिछले अपने लाइव सेशंस में, अपने वीडियोस में लगातार डिस्कस कर रहे हैं और ये वो लेवल था। उसके बाद हमारा टारगेट 556 का था, पहला टारगेट जो आज अचीव हुआ 576 के आसपास निफ्टी ने हाई लगाया। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि अब आपको काम करना चाहिए तो कैसे करना चाहिए, कौन से लेवल एनालिसिस हैं जो आपको आईटी के शेयर्स में बनाए रखने चाहिए। दोस्तों चलिए सबसे पहले बात करते हैं हम टीसीएस की, जो 7% बढ़ा। चलिए पूछते हैं टीटीसी से, ट्रेंड ट्रेडिंग कैलकुलेटर से, कि वो क्या कहता है। दोस्तों 2500 से ऊपर ब्रेकआउट था, 2500 से ऊपर ब्रेकआउट था। ये हमने लाइव सेशन में इस शेयर को डिस्कस भी किया था, बहुत सारे स्टूडेंट्स ने वहां पूछा था और हम क्लियर थे कि ये एक तेजी का संकेत है, 2550, 2600 और साढ़े छब्बीस सौ के आसपास शेयर जा सकता है। और आज ही जो क्लोजिंग है, आज की क्लोजिंग तो बहुत ही कमाल की है दोस्तों। दोस्तों देखिए क्या जबरदस्त कैंडल क्लोज हुई है, मतलब 2727 का हाई लगाया है और 2603 का लो लगाया था और यहाँ पे जो क्लोजिंग देखने को मिली है 2713 रुपए की क्लोजिंग देखने को मिली है। अब 2713 की क्लोजिंग तो आज हो गई। चलिए इसके बाद अगर हमें आगे चलना है तो यहाँ कैसे चला जाए वो देख लेते हैं। 2713 के लेवल के बाद में अब 2704, 2704 हमारा बहुत ही मेजर सपोर्ट का काम करेगा इस रैली के लिए। ये जो पुल बैक रैली आई है, ये जो शार्प राइज आया है यहाँ पे 2704 will act as a very very strong support. दोस्तों अपनी एनालिसिस कर लेना, ये मेरी स्टडी है, मेरा एनालिसिस है, मेरा टूल है, मैं इसको इस्तेमाल करता हूँ। आपको चाहिए तो आप ले सकते हैं। आप हमारे कॉन्टैक्ट नंबर पे seven eight two seven two eight six one seven four पे, पे कॉल करके इसका ट्रायल ले सकते हैं और आप चाहें तो उसको मंथली या ईयरली सब्सक्राइब कर सकते हैं। दोस्तों 2704 का एक लेवल है, यहाँ से जैसे ही चलेगा 2756, 2809 और 2862 तक भी जा सकता है। दोस्तों अब यहाँ पे 270 का एक ब्रेकआउट रहेगा। टीसीएस के लेवल आपके सामने दोस्तों 2704 का भी एक बहुत ही मेजर सपोर्ट रहेगा और इसके नीचे अगर ब्रेक करता है 2652 एक सपोर्ट ऐड का एक्ट करेगा, उसके नीचे 2601 तक एक फिसल सकता है प्रॉफिट बुकिंग करने के लिए। अब टीसीएस के बाद हम देखने की कोशिश करते हैं विप्रो की। दोस्तों विप्रो का हाल भी बिल्कुल ऐसा ही दिखाई देखने को मिला है, लगातार एक बाइंग ट्रेंड में स्टॉक चल रहा था और आज की क्लोजिंग 335 की है। 335 क्या कहता है? कल की क्लोजिंग से पहले देखते हैं क्या हम इसको प्रेडिक्ट कर पाए थे क्या। एक रेंज में विप्रो चल रहा था, आईटी शेयर्स में तेजी के संकेत दिखाई दे रहे थे, कंसोलिडेशन चल रहा था और कल की क्लोजिंग 313 के आसपास की थी हमारी। और विप्रो में बहुत क्लियर था गाइस, ये 324 से ऊपर में ब्रेकआउट आ जाएगा। जो इंट्राडे में काम करने वाले थे वो 316 से ऊपर तेजी करने वाले थे। स्टॉप लॉस हमारा 310 के आसपास का था और फर्स्ट टारगेट 324 का था और 324 जैसे ही पार होता हमारा ब्रेकआउट का लेवल था और हमारा टारगेट 342 और 361 के लिए हम कम से कम चलने वाले थे। चलिए देखते हैं चार्ट कहां तक चला। चार्ट ने जो हाई मारा है 336 का हाई है दोस्तों और 336 का हाई मतलब 324, 342। अभी स्टॉक 342 की तरफ तो कम से कम चल ही रहा है और कोई बड़ी बात नहीं है, 361 के लेवल को भी टच कर सकता है, कोई भी बड़ी बात नहीं है। पर हाँ, यहाँ पे जो स्टॉप लॉस रहेगा वो 324 का एक मेजर ब्रेकडाउन या ब्रेकआउट का लेवल रहेगा। ब्रेकआउट इसने दे दिया है, जो ब्रेकआउट का लेवल था वही इसका सपोर्ट बन जाएगा। तो 324 will be very very important level to watch out now. चलिए बात करते हैं इन्फोसिस की। इन्फोसिस की कल की जो क्लोजिंग थी एक हज़ार सत्रह रुपए के आसपास की थी और यहां से हम देखते हैं कि इन्फोसिस के लेवल हमारे सामने क्या आ रहे थे। इन्फोसिस का 1024 से ऊपर ब्रेकआउट था, ये भी हमने लाइव सेशन में बहुत डिस्कस किया है दोस्तों। जिनको लाइव सेशन के पुरानी वीडियोस देखनी है चैनल पे अवेलेबल हैं। 1024 के आसपास का ब्रेकआउट था, 1056 और 1090 तक ये जा सकता था। और यहाँ की जो आज की चाल रही, जो आज का हाई मारा 1054 का इसने हाई मारा है, मतलब यहाँ से 1056 जो फर्स्ट टारगेट था वो हमारा अचीव हुआ। यहाँ पे अब क्या लेवल्स निकलते हैं। इंट्राडे में हम जो आज काम करने वाले थे वो 1022 से ऊपर तेजी करने वाले थे, 1012 का स्टॉप लॉस लगा के बहुत जबरदस्त उछाल, उछाल देखने को मिला और यहाँ से 1024 का एक लेवल रहेगा जो सपोर्ट का काम करेगा। इससे नीचे फिसलता है तो हम थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग करने की कोशिश करेंगे, वरना अपने प्रॉफिट को ट्रेल कीजिए 1024 के स्टॉप लॉस के साथ में, वो ज्यादा बेटर रहेगा। चलिए बात करते हैं टेक महिंद्रा की। टेक महिंद्रा की क्लोजिंग 822 की थी और यहाँ से हमारा trend trading calculator Tech Mahindra के लिए क्या कह रहा था वो देख लेते हैं हम लोग। टेक महिंद्रा में इंट्राडे में हम 827 से ऊपर बाई करने वाले थे, 817 का हमारा स्टॉप लॉस था। आप देख सकते हैं स्क्रीन के ऊपर में फर्स्ट टारगेट हमारा टी थ्री रहता है जो मैंने आपको कहा है टी एट फोर्टी वन के आसपास में, और एट फोर्टी वन ही हमारा ब्रेकआउट का लेवल था जिसके ऊपर 870 तक वो निकल सकता था। अब टेक महिंद्रा का आज का जो हाई है वो 850 के आसपास का रहा है और यहाँ से मतलब 841 से उसने ब्रेकआउट दिया है, 870 के आसपास के लिए वो कम से कम चल रहा है। यहाँ पे जो मेजर सपोर्ट का काम करेगा दैट विल बी 841 नाउ, मतलब 827 से 841 के आसपास का बहुत जबरदस्त टारगेट रहा दोस्तों, बहुत अच्छी उछाल देखने को मिली। तो यहाँ पे अब टेक महिंद्रा में पोजीशन बनानी है तो 841 का स्टॉप लॉस आपको रखना ही होगा। दोस्तों बहुत सारी रिक्वेस्ट थी कि अपनी क्लासेस को स्टार्ट कीजिए। दोस्तों आप लोगों के लिए गुड न्यूज है, इस मंथ के एंड में डेट अभी डिसाइड नहीं हुई है, बहुत जल्दी कल या परसों में शायद डेट डिसाइड करके आपको अनाउंस कर दूंगा मैं। हम सबसे पहले दिल्ली का सेमिनार करने वाले हैं, उसके बाद हम मुंबई का सेमिनार करने वाले हैं। दोस्तों बहुत ही जल्दी दिल्ली और मुंबई की क्लासेस हमारी ऑन होंगी, तो उसका जो पूरा स्केड्यूल रहेगा वो आपको अपनी वेबसाइट पे vipul kaushik डॉट कॉम पे और आपके टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा। यूट्यूब पे आपको एक वीडियो मिल जाएगी, आप भी कमर कस लीजिए, आपसे बहुत जल्दी मिलने वाले हैं आपके शहर दिल्ली में और मुंबई में बहुत ही जल्दी। दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा अगर आप नए हैं चैनल पे, और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपको सबसे पहले मिले। Thank you so much for watching this video, take care, bye bye, जय हिंद।